ठीक है, PowerPoint से आपको वीडियो बनाना है, वो आप कैसे करेंगे। तो आपको क्या करना है, स्लाइड शो पे क्लिक करना है और उसके बाद आपको एक छोटा सा सेटिंग करना है। सेटिंग क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है सेटअप स्लाइड शो, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए दोस्तों एक ऑप्शन है browse by an individual window, आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और ओके कर देंगे। आप दोस्तों PowerPoint को वीडियो में कन्वर्ट करने के लिए, यानी कि PowerPoint से वीडियो बनाने के लिए आपको एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना होता है। ठीक है, वो कौन सा सॉफ्टवेयर है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो वो है दोस्तों OBS studio, OBS। आप सिर्फ लिखेंगे गूगल में, एंटर कर देंगे तो यहाँ पे देखिए आपको जो है एक वेबसाइट आ रहा है ओपन ब्रॉडकास्टर सॉफ्टवेयर, आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों अगर आप विंडो यूज करते हैं तो आप विंडो पे क्लिक करें। अगर आप एप्पल का मैकबुक वगैरह यूज करते हैं तो आप जो है मैक के लिए आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो ज़्यादातर लोग जो है विंडो ही यूज करते हैं, तो आप इस पर क्लिक करेंगे, डाउनलोड कर लेंगे। ठीक है, होगा तो मैं इसका लिंक दे दूंगा, या आपको फिर भी कोई भी परेशानी आता है तो इससे रिलेटेड, यानी OBS कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे डाउनलोड करना है, इससे रिलेटेड हमने ऑलरेडी ट्यूटोरियल बना रखा है। तो आप उस ट्यूटोरियल को देख करके आप अपने लैपटॉप या पीसी में आराम से जो है OBS studio को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर पाएंगे। ठीक है, चलिए, तो इसमें ज़्यादा जो है दिमाग खपत करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे देखिए हमारा OBS studio जो है डाउनलोड भी होना स्टार्ट हो गया है। ठीक है, तो इसे मैं कैंसिल कर देता हूँ। जब आप OBS studio को अपने लैपटॉप या पीसी में इंस्टॉल कर लेंगे तो कुछ इस तरह का जो है आइकन बन जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, इस पर डबल क्लिक करके इसे ओपन कर लेना है। तो दोस्तों जब आप OBS को फर्स्ट टाइम अपने कंप्यूटर में ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। ये भले ही देखने में थोड़ा सा जो है बहुत ही अजीब सा लगता है कि बहुत ही इसे चलाना कठिन होगा, बट दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है। OBS को यूज करना बहुत ही आसान है, बस इसे समझने की देरी है। ठीक है, तो मैं आपको इसमें बारीकी से सारा कुछ समझाऊंगा, इसलिए आप बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए दोस्तों सीन है और यहाँ पे सोर्स है। ठीक है, और यहाँ पे आपका जो है ऑडियो रिकॉर्डिंग के लिए है। ठीक है, बाकी इधर ये सारी चीज़ें हैं और इसके बारे में हमने डिटेल्स वीडियो बनाया है, तो आप वो देख करके OBS का फुल क्लास करके आप OBS को अच्छे से सीख सकते हैं। लेकिन अभी जो ज़रूरी है सिर्फ इतना ही है कि यहाँ पे सीन तो ऑलरेडी रहेगा ही, पहला सीन। ठीक है, तो दोस्तों आपको करना क्या है, कि देखिए आप आएंगे यहाँ PowerPoint में, ठीक है, और यहाँ पे स्लाइड शो में है और ये सेटअप भी आपने कर ही लिया है, यहाँ पे क्लिक करके और ये सेकेंड ऑप्शन पे सेलेक्ट करके ओके कर ही लिया है। अब आपको यहाँ जो है फ्रॉम बिगिनिंग पे क्लिक करके इसे स्टार्ट कर लेना है कुछ इस तरह से। और उसके बाद यहाँ पे देखिए OBS है, आप यहाँ आएंगे OBS में और आपको क्या करना है, ये जो सोर्स है इसमें ये जो प्लस आइकन है आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है विंडो कैप्चर, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे लिखा हुआ है ओके, आप ओके कर दीजिए, ठीक है। और तो इस तरह से देखेंगे कि आपका PowerPoint स्लाइड जो है यहाँ पे दिखना स्टार्ट हो गया है। अगर नहीं दिखता है तो आप यहाँ पे देख लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से जब आप सेलेक्ट कर लेंगे PowerPoint को तो इस तरह से आपका PowerPoint यहाँ पे दिखना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद ये जो कर्सर कैप्चर है, अगर आप माउस कर्सर को इसमें नहीं दिखाना चाहते हैं वीडियो में तो आप इसे जो है अनसेलेक्ट कर दीजिए और यहाँ से आप ओके कर दीजिए, ठीक है। इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ कॉर्नर से पकड़ के आप इस PowerPoint स्लाइड को इस तरह से थोड़ा छोटा कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों स्लाइड यहीं तक है, बट ये जो है यहाँ तक कैप्चर कर रहा है। तो आपको क्या करना है, अल्ट की को प्रेस करना है और माउस पॉइंटर को यहाँ पे रखना है, ये जो डॉट है, ठीक है। और फिर अल्ट की को दबाते हुए आप माउस को थोड़ा इधर जो है इस तरह से माउस से इसे क्रॉप कर लेना है। सेम इसी तरह से दोस्तों इधर भी करना है, यहाँ पे माउस पॉइंटर को रखिए इस डॉट के ऊपर, अल्ट की को दबा के रखिए और उसके बाद आप इस तरह से इसे क्रॉप कर लीजिए। नीचे से भी आप इस तरह से जो है इसे क्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे अल्ट की को दबा के और इसे आप इस तरह से क्रॉप कर लेंगे। इस तरह से आपने जब इसे क्रॉप कर लिया है तो आपको बस छोटा सा काम क्या करना है, स्लाइड के ऊपर क्लिक कीजिए, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों आपको जो है कंट्रोल के साथ F दबा देना है, कंट्रोल के साथ F, ठीक है। तो इस तरह से ये जो है आपकी स्क्रीन में अच्छे से फिट हो जाएगा और आप इसे यहाँ पे लॉक कर दीजिए, ठीक है। बस इतना ही आपको करना है इसमें, ठीक है। बाकी यहाँ पे देखिए दोस्तों आपका जो है माइक यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। बाकी सभी चीज़ों को आप चाहें तो इस तरह से म्यूट कर सकते हैं और यहाँ पे जो ये माइक है आप इसे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे ये जो प्रॉपर्टी है या सेटिंग का आइकन जो आपको दिख रहा है आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप प्रॉपर्टी में जाएंगे, ठीक है। और यहाँ से आप जो है जो भी माइक यूज करते हैं, अगर आप बोया का यूज करते हैं तो यहाँ पे बोया का माइक आ जाएगा, या अभी मैं लॉजिटेक का जो है वेब कैम यूज कर रहा हूँ, अगर इसका माइक यूज करना चाहूँ तो ये मैं कर सकता हूँ, ठीक है। तो इस तरह से जो है आप माइक को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, और ओके कर देंगे।
इतना करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखा हुआ है स्टार्ट रिकॉर्डिंग, ठीक है। आप स्टार्ट रिकॉर्डिंग पे क्लिक करें और इसे आप मिनिमाइज कर दीजिए, बस आपका उधर वीडियो बनना स्टार्ट है, ठीक है। और अब यहाँ पे आप जो है PowerPoint को प्ले कीजिए जैसा हमने बताया है, ठीक है। और आप जो है इस तरह से स्लाइड पे क्लिक कीजिए और इस तरह से आप इस पर बोलना स्टार्ट कीजिए, पढ़ाना स्टार्ट कीजिए। जो भी सवाल यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है आप उसे अच्छे से पढ़िए, एक्सप्लेन कीजिए, अपने स्टूडेंट को अच्छे से जो है समझाइए, सिखाइए, ठीक है। और फिर आप इस तरह से जो है ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं, ठीक है। यानी आपको जो है पहला दिन या दूसरा दिन, तीसरा दिन तक थोड़ा सा अजीब सा लगेगा, बट आप 3 दिन अगर आप इस पे अभ्यास करेंगे तो चौथे से पाँचवें दिन में आप जो है इसको अच्छे से सीख जाएंगे और बिल्कुल आप फ्रेंडली तरीके से जो है आप इस तरह से आसानी से आप अपने YouTube channel पे पढ़ा सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों YouTube पे जो है आपको स्टार्टिंग में जो है भले ही कुछ दिन आपको समय लगेगा, आपको व्यू नहीं मिलेंगे, सब्सक्राइबर नहीं मिलेंगे, बट अगर आप इस तरह के वीडियो आप रेगुलर अपने चैनल पे डालते हैं और अच्छे से आप पढ़ाते हैं तो 6 महीने के बाद आपको जो है सब कुछ मिलना स्टार्ट हो जाएगा, यानी व्यू, सब्सक्राइबर सब कुछ मिलना स्टार्ट हो जाएगा। और उम्मीद करता हूं कि माँ शारदे की कृपा से आपको जो है 1 साल के बाद जो है आपके YouTube channel से अर्निंग भी स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि आप इससे जो है अच्छा खासा अर्निंग भी करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से जब आपका पढ़ाया हुआ ख़त्म हो जाएगा, स्लाइड बिल्कुल इंड हो जाएगा इस तरह से, ठीक है। तो इस तरह से आपका स्लाइड इंड हो जाएगा, तो इस तरह से हो जाएगा। उसके बाद आप OBS में आएंगे और OBS में आने के बाद दोस्तों यहाँ पे स्टॉप रिकॉर्डिंग लिखा हुआ है, आप इस पर क्लिक करके आप स्टॉप कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद फाइल पे क्लिक करें, यहाँ पे फाइल लिखा हुआ है, उसके बाद शो रिकॉर्डिंग पे क्लिक करेंगे, ठीक है। और शो रिकॉर्डिंग पे क्लिक करने के बाद दोस्तों उसके बाद जो है आपको यहाँ पे ये वीडियो देखने को मिल जाएगा। देखिए, क्लिक करें और इसे आप मिनिमम आप जो है इस तरह से स्लाइड पे क्लिक कीजिए और इस तरह से आप इस पे बोलना स्टार्ट कीजिए, पढ़ाना स्टार्ट कीजिए। जो भी सवाल यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है आप उसे अच्छे से पढ़िए, एक्सप्लेन कीजिए, अपने स्टूडेंट को अच्छे से जो है समझाइए, सिखाइए, ठीक है। इस तरह से तो दोस्तों आपका ये आउटपुट है। और उसके बाद आप इस वीडियो को YouTube पे चाहें तो दोस्तों आप जो है इसे एडिट भी कर सकते हैं, एडिटिंग करके और आप इसे बेहतर बना करके आप YouTube पे अपलोड कर सकते हैं, या तो दोस्तों आप इस तरह के वीडियो बनने के बाद आप डायरेक्टली भी इसे YouTube पे अपलोड कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर दोस्तों ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें और दोस्तों अगर चैनल पे नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों आपको YouTube पे पढ़ाने में कोई भी समस्या हो, कोई भी दिक्कत आ रही हो, आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। कोई भी डाउट है तो मैं आपकी सभी डाउट को सॉल्व करने की कोशिश करूंगा, आपकी कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।